रेल नेटवर्क पर प्रतिदिन यात्रा करते हैं और उन सभी लोगों के स्वास्थ्य को सुरक्षित रखते हुए हमारे तेरह लाख रेल कर्मचारी पूरे दिन रात लगे हुए हैं और हर स्तर पर जो भी सफाई की व्यवस्था है उसको बहुत ही गहन तरीके से करते हुए इस संक्रमण की रोकथाम में अपना योगदान प्रदान कर रहे हैं। फिर भी जैसा कि विभिन्न राज्यों ने अलग अलग एडवाइजरी के तहत अपने अपने राज्यों में एहतियातन कदम उठाए हैं, उनके साथ भी कदम ताल मिलाते हुए रेल प्रशासन ने अपना पूरा पूरा सहयोग प्रदान किया है। फिरोजपुर मंडल में पंजाब, हिमाचल, जम्मू कश्मीर जैसे तीन बड़े राज्य शामिल हैं और जैसा कि जम्मू कश्मीर राज्य की तरफ से हमें अनुरोध किया गया था तो हमने घाटी के अंतर जो हमारी 140 किलोमीटर का रेल नेटवर्क है उसकी संपूर्ण रेल सेवाएं अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दी गई हैं। इसी प्रकार कल रात हिमाचल प्रदेश सरकार ने भी अपने प्रदेश में सभी प्रकार के टूरिस्ट, चाहे वो इंटरनेशनल हों या डोमेस्टिक हों, उनके प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया था। तो इस आधार पर हमने भी जो हमारी नैरो गेज पठानकोट से जोगिंदर नगर रेलवे लाइन है उस पर भी रेल सेवा को अगले आदेश तक स्थगित कर दिया है। इस तरह हम सभी राज्य सरकारों के साथ कदम ताल मिलाते हुए आगे बढ़ रहे हैं। पंजाब में भी जो हमारे बड़े नेटवर्क का एक बहुत बड़ा हिस्सा है और जहाँ पे दूर दूर स्थानों तक की बहुत सारी गाड़ियाँ चलती हैं, इसमें भी हमने बारह गाड़ियों को रद्द किया है। और लोगों की जो ये कोऑपरेशन की फीलिंग के चलते जो बहुत सारे कैंसलेशंस हो रहे हैं, उसमें ट्रेनों की जो ऑक्यूपेंसी है वो कम होती जा रही है। तो जिन जिन ट्रेनों की ऑक्यूपेंसी काफ़ी कम होती जा रही है, उन ट्रेनों को भी कैंसलेशन का प्रस्ताव हम लोग यहाँ से हेडक्वार्टर भेजते हैं और फिर वो रेलवे बोर्ड में, चूँकि कई राज्य और कई स्थान अफेक्टेड होते हैं, तो उस स्तर पर निर्णय लिए जा रहे हैं और जैसा जैसा आदेश आ रहा है हम लोग उन ट्रेनों को भी कैंसिल कर देते हैं।
सर फिरोजपुर और दिल्ली रूट की भी ट्रेनें हैं।
हाँ, फिरोजपुर कैंट से नई दिल्ली के बीच बारह जीरो सैंतालीस और बारह जीरो अड़तालीस ट्रेन है जिसको कि कैंसिल किया गया है।
ये अगले आदेश तक है।
ये अगले आदेश तक है।
और सर कितना रिफंड जो वापस किया गया इसमें रेलवे को कितना घाटा हुआ है अभी तक?
सर्वप्रथम मैं आपको स्पष्ट करना चाहूँगा कि ये घाटे और मुनाफे का विषय है ही नहीं। ये सबसे बड़ी आज की तारीख में जान है तो जहान है। घाटा और मुनाफा तो तब होगा जब हम सब लोग यहाँ पर एक मानव जाति के तौर पर उपस्थित रहेंगे। इसलिए कभी भी इसको घाटे और मुनाफे की दृष्टि से नहीं देखा जाना चाहिए। सामान्यतः इसी समय में पिछले साल यदि हमारे करीबन सवा दो लाख लोगों ने कैंसलेशन कराए तो उसी पीरियड में इस समय, इस साल करीबन करीबन चार सवा चार लाख लोगों ने कैंसलेशन करा दिया। तो ये स्वाभाविक ही है कि यदि पिछले साल हमने तेरह करोड़ रुपए रिफंड किए हैं तो इस साल हम लोगों ने छब्बीस करोड़ रुपए रिफंड कर दिए हैं। तो ये यात्रियों की संख्या पर निर्भर करता है। पर ये बिल्कुल सच है कि लोगों के सहयोग से जो उन्होंने स्वयं स्वतः अपने निजी कारणों वश और इस सहयोग की भावना के वश जो ट्रेनों को कैंसिल कराया है तो उस पर उनको जो रिफंड मिलना चाहिए वो रेलवे समय पर प्रदान कर रही है। आपको पहले भी बताया है कि भारत सरकार के द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुसार भारतीय रेल को तकरीबन बीस हज़ार बेड्स की व्यवस्था करनी थी और उसमें उत्तर रेलवे को एक हज़ार बेड की व्यवस्था करनी थी। उत्तर रेलवे के अंतर्गत पाँच मंडल आते हैं और फिरोजपुर मंडल ने 220 बेड्स की व्यवस्था करी है। ये 220 बेड्स हमारे कई स्टेशनों पर, जो कि पूरे डिवीज़न के क्षेत्र को कवर करते हैं, उस पर बनाए गए हैं। फिरोजपुर भी इसमें से एक है, अमृतसर है, जलंधर है, लुधियाना है, पठानकोट है, जम्मू है, कटरा है, बडगांव है, ऐसे बहुत सारे स्थान हैं जहाँ पर कि हम लोगों ने इस प्रकार के क्वारंटाइन बेड की व्यवस्था करी है। पूछा है, देखिए, जब कभी भी आप किसी की सेवा में लगे हुए हैं तो आपको अपने स्वयं की भी स्वास्थ्य का ख्याल रखना है। तो चूँकि रेलवे के कर्मचारी एकदम प्रथम दृष्टया जो ऑन बोर्ड हैं, जो ऑफिसेज में हैं, जो जहाँ कहीं भी शेड्स में हैं, वर्कशॉप्स में हैं, जहाँ कहीं भी हैं, ज़्यादा संख्या में हैं या आवागमन की दृष्टि से हैं, उन सभी को अपने स्वास्थ्य की चिंता खुद भी करनी है और रेलवे प्रशासन उसके लिए उनको पूरी मदद कर रहा है। हमारे जितने भी ऐसे कर्मचारी हैं, इनको हम लोग सैनिटाइज़ करने के लिए और उनकी ट्रिप के बाद उनको थर्मल स्कैनिंग से ऑब्ज़र्व करने के लिए, और यदि कोई भी व्यक्ति के अंदर कोई भी अस्वस्थता के लक्षण पाए जाते हैं तो उनको तुरंत ड्यूटी से अलग करके उनको इलाज के लिए या क्वारंटाइन करने के लिए हम लोग भेज देते हैं।
तो कैसा इंतज़ाम किए गए हैं?
ये भी आपने जनता के हित के हिसाब से बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा है। मैं आप सबके माध्यम से जनता को आश्वस्त कराना चाहूँगा कि यदि आपको यात्रा के दौरान किसी भी प्रकार की अस्वस्थता महसूस होती है तो बिना हिचकिचाहट के तुरंत रेल जो भी आपके पास रेलवे स्टाफ अवेलेबल है उसको इसकी जानकारी दें, क्योंकि जानकारी ही बचाव है। तो सबसे पहले जैसे ही हमारे रेलवे स्टाफ को इसकी जानकारी मिलती है, वो अपने कम्युनिकेशन सिस्टम में हमारे कमर्शियल कंट्रोल को सूचित करते हैं और हम फर्स्ट अवेलेबल जगह पर उसको यात्रा से उनसे डिसकंटिन्यू करने की रिक्वेस्ट करके निकालते हैं और उसको अपने स्वास्थ्य केंद्र में ले जाते हैं। और फिर उसकी ट्रेवल हिस्ट्री जो कि जब तक पीआरएस के सिस्टम के माध्यम से निकाल ली जाती है और वो सभी जगह रिले कर दी जाती है और फिर उसके आधार पर जहाँ कहीं भी संक्रमण के संभावना होती है उन सबको भी सूचित कर दिया जाता है, जिससे कि आवश्यक रोकथाम की कार्रवाई की जा सके।
सर, टिकट चेकर जो है वो।
आप सबकी भी जानकारी में ये आया होगा कि ये जो मास्क की रिक्वायरमेंट है, मास्क लगा देने मात्र ही कार्य नहीं है, मास्क उनको आवश्यक है जो कि हेल्थ केयर पर्सनल है, जो कि संक्रमित रोगियों के इलाज और उनकी तीमारदारी में अस्पतालों में लगे हुए हैं। इसलिए यदि हम सब लोग बहुत भारी संख्या में मास्क खरीदने लगेंगे तो हो सकता है जिनको वास्तव में आवश्यकता है, जो तीमारदारी कर रहे हैं, उनको उतनी मास्क उपलब्ध नहीं हो पाए। ये एक बात है। दूसरी बात कि जब हम बहुत बड़ी संख्या में इस तरीके के मास्क खरीद लेते हैं तो मास्क अपने आप में जब तक आपने पहना हुआ है तब तक तो बचाव कर रहा है, और जब उसके आप यूज़ करने के बाद उसको अगर बिना प्रॉपर डिस्पोजल के फेंक देते हैं तो वो भी संक्रमण का एक कारण बन जाता है। इसलिए मास्क की आवश्यकता जिनको है वो ज़रूर लगाएं, जिनको नहीं है उनको नहीं लगाना चाहिए। सबसे बड़ा इसमें कारण ये है कि हमें अपना पर्सनल हाइजीन मेंटेन करना चाहिए, अपने हाथ को हमेशा धो के रखना चाहिए, अपने चेहरे को नहीं धोना चाहिए, बार बार छूना चाहिए। एक आवश्यक दूरी जो एक मीटर, तीन फुट या चार फुट की है वो अपने इंटरेक्शन के दौरान मेंटेन करनी चाहिए। और कहीं पर कोई भी लक्षण ऐसा प्रतीत हो तो सेल्फ डिक्लेरेशन के माध्यम से निकटतम स्वास्थ्य केंद्र में जाकर के अपने स्वास्थ्य की जांच करा लीजिए।